Assalamualaikum, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ potatoes snacks की recipe शेयर करूंगी जो झटपट से रेडी हो जाएगी। तो आइए हम recipe को स्टार्ट करते हैं। एक बाउल में हम शामिल करेंगे मैदा। इसमें हम शामिल करेंगे भुना हुआ कुटा हुआ ज़ीरा powder half teaspoon, half teaspoon chilli flakes शामिल कर देंगे। थोड़ी सी हम इसमें अजवाइन शामिल करेंगे। नमक हाफ़ टी स्पून शामिल कर देंगे। अब हम इसमें डालेंगे कुटा हुआ धनिया। यहाँ मैं डालूँगी हरा धनिया। इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके थोड़ा थोड़ा पानी शामिल करके हम इसकी एक सॉफ्ट सी डो रेडी कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। ऑयल डालकर हम अच्छे से इसे गूंद लेंगे और इसे कवर करके हम तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट तक छोड़ देंगे ताकि जो हमारी डो है वो अच्छे से सेट हो जाए। अब हम इस Aloo एक लेंगे बाउल में। Aloo हमारे पास तकरीबन चार अदद है। इसे हमने बॉईल करके मैश कर लिया है। थोड़ा सा डालेंगे इसमें हरा धनिया, हाफ़ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून कुटा हुआ धनिया, हाफ़ टी स्पून इसमें शामिल करूँगी चाट का मसाला, थोड़ा सा गरम मसाला शामिल कर देंगे। यहाँ मैं लूँगी गार्लिक पेस्ट हाफ़ टी स्पून। इन तमाम चीज़ों को हम Aloo में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें शामिल करेंगे वेजिटेबल्स, जिसमें मैंने शामिल कर दिया है गाजर और शिमला मिर्च। इसमें आप हरा हरी प्याज का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, उबले हुए मटर भी डाल सकते हैं और चिकन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इन तमाम चीज़ों को हम Aloo में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ जो हमने डो रेडी की थी इसे हम दो हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे और इसके पेड़े बना लेंगे। इस तरह से हम दोनों का पेड़ा बना लेंगे। अब हम बेलेंगे इसकी रोटी की शक्ल। थोड़ा सा डस्ट डालेंगे, सूखा आटा, और इसे हम बेल लेंगे। तो डो को हमने ज़्यादा मोटा नहीं रखना और ना ही ज़्यादा पतला रखना है। तो video आपको ज़रा सी भी अच्छी लग रही हो लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल Good Kitchen को भी subscribe कर दीजिए। तो यहाँ मैंने रोटी को अच्छे से बेल ली है। अब हम इसे ग्लास की मदद से या कटर की मदद से शेप दे देंगे सर्कल। तो देखें जितनी गुंजाइश हो हमने इस तरह से इसके शेप्स रेडी कर लेने हैं। सेंटर में डालेंगे हम Aloo का बैटर और इसे हम शेप दे देंगे। शेप बहुत टाइप्स के होते हैं, लेकिन मैंने यहाँ इस टाइप के शेप्स दे दिए हैं। हल्का सा फोल्ड किया है और इन्हें इस तरह से हम प्रेस कर देंगे। तो हम सारी पेटीज़ को इस तरह की शक्ल दे देंगे।
तो हमारे जो पेटीस है वो रेडी हो चुके हैं। अब बारी आती है फ्राई करने की। तो सबसे पहले हम एक पैन लेंगे, इसमें हम ऑयल शामिल कर देंगे। ऑयल हमारा ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, वरना ये डालते ही जल जाएंगे। तो हम वन बाय वन इसे शामिल कर देंगे। जितनी गुंजाइश हो पैन में आप उतने ही पेटीस डाल दें। तो हमने यहाँ पेटीस को शामिल कर दिया है। फ्लेम को हमने लो टू मीडियम रखना है, वरना ये जल भी सकते हैं। पाँच मिनट हम एक तरफ से फ्राई कर लेंगे, फिर हम इसे टर्न कर लेंगे। तो देखिए इसका गोल्डन कलर आ गया है। इस तरह से हम सब पेटीज़ को रेडी कर लेंगे फ्राई करके। अब हम इसे निकाल लेंगे। हमारे पेटीज़ अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो बहुत ही मज़े के ये पेटीज़ बन के रेडी हो चुके हैं। शाम के वक्त आप बच्चों को दीजिए, लंच में दीजिए, स्कूल में जब बच्चे स्कूल जाएं तो इस लंच बॉक्स में भी डाल के दीजिए। बड़े मज़े से बच्चे भी खाएंगे और ये ज़्यादा स्पाइसी भी नहीं होते। शाम को बना के हम इसे रेडी करके इसे भी सर्व कर सकते हैं। तो बहुत ही झटपट से रेडी हो जाते हैं। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो को लाइक और Good Kitchen को subscribe कर दीजिए। हमें अपनी दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।